हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। मैं हूं Amrit Kaur, your English educator, and एक बार फिर से आपसे यहाँ पर एक गुजारिश ये है कि इस सेशन को अंत तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज का मुद्दा है हमारा how to improve. आपको अपना स्कोर इम्प्रूव करने के लिए वो क्या पांच टिप्स चाहिए, वो क्या पांच तरीके चाहिए कि आपका जो स्कोर है वो बेहद तरीके से एक शार्प तरीके से जो है वो इंक्रीज हो जाए। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका कहना है, जिनका ये मानना है कि मैम हमारी प्रेपरेशन बहुत अच्छी है, मैम कहीं ना कहीं हमारी रिविजन भी बहुत अच्छी है, लेकिन जब मैम हम एक स्कोर के लिए, मतलब जब हम मॉक लगाते हैं तो मॉक में ना नंबर हमारे बढ़ ही नहीं रहे, तो उस मॉक्स में नंबर को इंक्रीज करने के वो कुछ तरीके मैम ज़रूर शेयर करें। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले मेरे पास यहाँ पर एक पॉइंट है बच्चे, टाइम मैनेजमेंट। Because अब देखो यार, साल 2024 एग्जामिनेशन से भरा हुआ है, वो आपकी वेट कर रहा है, बट हमें ये देखना है कि आप तैयार हो या नहीं हो। तो उसके लिए क्या करना है, 2024 में कहीं ना कहीं तो सिलेक्शन हमें पाना है, कहीं ना कहीं तो सिलेक्शन हमें लेना है। लेकिन होता क्या है, जब आप एक्चुअली में किसी भी एग्जाम की प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे होते हैं तो उसके पिछले एग्जाम का मेंस आपके लिए तैयार खड़ा होता है। अब जैसे कि फॉर एग्जाम्पल niacl का एग्जाम्पल लेके बताती हूँ। niacl की आप तैयारी कर रहे हो प्री की, लेकिन एसबीआई क्लर्क मेंस आपके लिए खड़ा है, ठीक है। ऐसे ही जब आप और धीरे धीरे closer to the month of August जाते हैं, जहां हमने देखा आपका आईबीपीएस का कैलेंडर जो आउट है उस डेट्स की बात करें, तो आप जब पीओ के प्री की तैयारी कर रहे होते हैं तो क्लर्क का मेंस होता है, क्लर्क के मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आने वाला एक और पेपर होता है। तो ऐसे मल्टीपल पेपर्स आपके पास तैयार खड़े हैं। आपको अपना टाइम बिल्कुल अच्छे से मैनेज करना है। आप जो भी टॉपिक्स को देख रहे हैं उन टॉपिक्स को आपको अच्छे से समझना है। आपको देखना है कि मेरे पास इतने नंबर ऑफ आवर्स हैं और उस नंबर ऑफ आवर्स को मैं कैसे यूटिलाइज कर रहा हूं या कर रही हूं, ये ज़रूर आपको समझना है उस टाइम को, क्योंकि यार time once it is gone it is gone. आप सोचो अगर पूरे साल 2023 में सिलेक्शन नहीं हुआ, पूरे साल 2022 में भी सिलेक्शन नहीं हुआ, मतलब कहीं ना कहीं फेलियर है, this is failure. तो अब इस समय को, इस समय को बहुत ही समझदारी से आपको उपयोग करना है, टाइम को मैनेज करना है। अपने आवर्स को कोशिश करो कि आप डिवाइड कर लो, किस सब्जेक्ट को कितना टाइम दे रहे हो। मैं ये नहीं बोलूँगी प्लीज़ शुरू कर दीजिए आठ घंटे पढ़ना या दस घंटे पढ़ना या सोलह घंटे पढ़ना, which is not feasible, which is not. मेरे पिछले कुछ सेशंस में भी मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स को एक रिक्वेस्ट करी थी और वहाँ पर ये चीज़ बताई थी कि अगर आप लोग ये eight plus eight plus eight की स्ट्रैटेजी भी कर लेते हो तो ये बहुत काम आती है कि आप सिर्फ एक ही एक इस स्लॉट में पढ़ाई कीजिए, आठ घंटे के स्लॉट में। इस घं-, आठ घंटे के स्लॉट में आप अपना रिलैक्स करेंगे। अब वो रिलैक्स में तो कुछ भी हो सकता है, आप म्यूज़िक सुन सकते हो, आप reading, driving, whatever whatever you want आप कर सकते हो, लेकिन ये वाले आठ घंटे आपको एक प्रॉपर स्लीप चाहिए। ये रूल एप्लीकेबल है जब आप एग्जाम के क्लोजर नहीं हैं, बट जैसे कि अब आपको पता है, फॉर एग्जाम्पल के तौर पे बात करते हैं, आप बैठे हैं एग्जाम के बहुत बहुत करीब, यानी कि 25 तारीख को जो आपका एग्जाम अब होने वाला है क्लर्क मेंस का, आप उसके काफ़ी ज़्यादा करीब है, ऑलमोस्ट आप सेवनटीन्थ पे हैं आज। तो आपके पास दिन रह गए seventeenth, eighteenth, nineteen, twenty, twenty one, twenty two, twenty three, twenty four. So one two three four five six seven eight, लगभग आठ दिन है, और उस आठ में से भी चौबीस का दिन निकाल दो, वो आपका दिन तो बहुत ज़्यादा मतलब स्ट्रेस और एंजाइटी में ही निकल जाता है, ठीक है। लगे लगभग सात दिन, एक वीक। अब आपको मैनेज करना है इस एक वीक को, इस एक सप्ताह को आप किस तरीके से कितने हिस्सों में बांट रहे हैं, किस सब्जेक्ट को टाइम कितना दे रहे हैं, किस टॉपिक को कितना टाइम दे रहे हैं, ठीक है। चलिए ये बात तो हो गई हमारी सारी टाइम मैनेजमेंट की, और एग्जाम्पल मैंने एसबीआई का लिया जस्ट बिकॉज एग्जाम आपके लिए तैयार <laughs> बिल्कुल खड़ा है। जी हाँ, इसके बाद मार्च में भी आपको देखने को मिलेगा, लेकिन पहले अब अभी हम फोकस ट्वेंटी फिफ्थ पे कर रहे हैं। नेक्स्ट हमारा पार्ट है यहाँ पर इंपॉर्टेंस ऑफ द मॉक्स। देखो यार, अब आप कोई भी बैंक की तैयारी कर रहे हो, कोई भी बैंक एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, एग्जाम्पल इसीलिए बार बार एसबीआई क्लर्क का दिया जा रहा है, वो बिल्कुल रेडी है, ठीक है। कोई भी बैंक एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आपको मॉक की अहमियत समझनी है, क्योंकि हमारा टॉपिक ही क्या है, how to improve your score. अब बच्चे क्या करते हैं, रिवीजन कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, मॉक में नंबर नहीं बढ़ रहे ना, तो अब यहाँ पर इस मॉक के अंदर आप अपना स्कोर इंप्रूव कैसे करेंगे, यहाँ पर थोड़ा सा हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। <clears throat> जब मैं यहाँ पर लिख रही हूँ प्यारे बच्चों मॉक, आपने एक मॉक लिया, मॉक को सॉल्व करना शुरू किया, लेकिन आपने लगा दिए तीन घंटे, चार घंटे, आधा दिन, मैक्सिमम दिन लगा दिया, और मॉक कितना सॉल्व हुआ, एक ही मॉक सॉल्व हुआ। क्या मैं सही बोल रही हूँ? ऐसे बहुत बच्चों के साथ होता है। तो आपको क्या करना है, आपको अपना स्पीड ज़रूर चेक करना है एक टाइमर के साथ, वहाँ पर स्पीड, टाइमर और इसी के साथ आपको अपनी एक्यूरेसी भी चेक करनी है। अब होता क्या है, जब भी आप कोई मॉक लगा रहे हैं ना, मॉक लगाते हुए ही आपको ये अंदाज़ा या अनुमान हो जाता है कि हमारा ये वाला एक स्पेसिफिक टॉपिक है जो थोड़ा सा वीक जा रहा है। माने तो हो सकता है आपका पैरा जंबल्स वीक जा रहा हो, हो सकता है आपका रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन, आपका क्लोज टेस्ट, आपके एरर्स, आपके फिलर्स, मतलब ये अनुमान एक आप सेल्फ, जिसको बोलते हैं ना सेल्फ एनालिसिस के थ्रू आप बता सकते हैं, इसका निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि ये एरिया मेरा थोड़ा वीक जा रहा है, तो उसके ऊपर काम करना शुरू करेंगे। टाइम है, आवर्स है, सिर्फ क्या करना है उन आवर्स को वाइजली, मैं ये बार बार बोलूँगी, वाइजली आपको उन्हें डिवाइड करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है जी, चलिए तो स्पीड, टाइमर और एक्यूरेसी का ध्यान लगाते आपने मॉक रखा और कोशिश करेंगे अगर चीज़ें समझ में नहीं आ रही तो आप टॉपिक के हिसाब से, है ना, आप टॉपिक वाइज मॉक ले सकते हैं, आप सेक्शन वाइज मॉक ले सकते हैं, ठीक है, और आप फुल लेंथ मॉक भी ले सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन आपका गोल्स। तो उसके लिए क्या है, एक गोल सेट कर लीजिए प्लीज़। कोशिश करो कि आपने एक गोल सेट करा, क्योंकि जब आप स्मॉलर गोल्स को सेट करते हो वर्सेस बिग गोल्स, ठीक है, तो ये स्मॉलर गोल्स जो होते हैं ना, थोड़े से बच्चे मेरी बात से आप लोग सहमत होंगे, ये थोड़े आप अचीव कर पाते हैं। माने कि टॉपिक वाइज एक टेस्ट किया आपने, कुछ चीज़ें अचीव कर ली, वहाँ से आपको पता लगा, आपने एक पैराजंबल का क्वेश्चन लिया, वीक जा रहा था, आपने उसके दस क्वेश्चन, पाँच पाँच क्वेश्चंस पिछले पांच मॉक्स में से या पांच प्रीवियस ईयर में से आपने कर लिए, तो यानी कि आपका यहाँ पर एक स्पीड बन गया। उससे हुआ क्या, क्योंकि आपका एक स्मॉलर गोल अचीव हो गया ना, आपको एक सेंस ऑफ मोटिवेशन मिला, एक सेंस ऑफ पॉजिटिवनेस दिखा कि यार हमारा छोटा गोल हो सकता है। बच्चे आपके फुल लेंथ में मार्क इतने अच्छे मार्क्स नहीं अच्छे आ रहे हो, लेकिन टॉपिक वाइज आप स्कोर अच्छा कर रहे हो, तो आपकी टॉपिक्स पर पकड़ बन गई। वो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। Point number three is analysis. जैसे कि मैंने आपको बोला, हर मॉक के बाद नेक्स्ट स्टेप ही होता है एनालिसिस, जहां पर आपको देखना है आपका कोई भी एरिया अगर वीक है वर्सेस कोई एरिया अगर आपका स्ट्रॉन्ग है, तो इस भाग को तो आप और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना सकते हो, लेकिन आपको काम इस पे करना है, आपको फोकस यहाँ रखना है, आपको काम इस पर्टिकुलर सेगमेंट में करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर फिलहाल के लिए। चलिए फिर हम बात करते हैं वीक सेक्शन। अब जैसे कि मैंने आपको बताया आपके वीक सेक्शंस हैं, मान लो अगर आपका वीक सेक्शन एरर है और आपको पता है एरर एक ऐसा टॉपिक है जो आप हर बैंक एग्जाम में देखते हो, या फिर एक रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन है, या फिर पैरा जंबल या फिलर या व्हाट एवर इट इज, कोई भी वो एग्जाम है, तो अगर वो पार्ट आपका वीक है तो यानी कि आपका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा थोड़ा सा कोशिश करो कि आप रूल्स समझ लो, कोशिश करो कि आप टॉपिक वाइज चीज़ें सॉल्व करनी शुरू कर दो यहाँ से, ये भी कोई गलत नहीं है।
अगर आप अभी भी पकड़ बना रहे हैं यानी कि अभी भी आपके पास टाइम है। अगर आप फोकस 2024 वाले बच्चे कर रहे हैं यहाँ पर, उनके लिए तो काफ़ी समय है क्योंकि अभी वो अपना फाउंडेशन जस्ट स्टार्ट ही कर रहे हैं, शुरू ही कर रहे हैं। लेकिन प्यारे बच्चों, जो SBI clerk mains वाले बच्चे हैं उनके पास टाइम थोड़ा सा कंसाइज है, थोड़ा सा मतलब एक लिमिटेड है, because exam की डेट्स बिल्कुल आउट है। जैसे कि आप सभी को पता है 25 फरवरी and then it is the first week of March, मतलब यार टाइम बहुत ही कम है, तो आपको वाइजली उस टाइम को यूज़ करना है। लेकिन ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स वो भी होंगे जो शायद SBI clerk mains इस बार नहीं दे रहे, लेकिन लेकिन वो ये वीडियो ज़रूर देख रहे हैं, तो उनके लिए ये मेरी एक गुजारिश है तहे दिल से कि प्लीज़ अपने वीक सेक्शन को, चाहे वो कोई भी सेक्शन हो, मैं यहाँ पर QRE की एक होलिस्टिकली बात कर रही हूँ, कोई भी वीक सेक्शन हो आपका, मेंस वालों के लिए यहाँ पर आप जीए भी ऐड कर लीजिए, और जो मतलब ये holistically it is main and this is pre, ठीक है ना। तो अपने अपने एरियाज में आप सभी को पता है आपका क्या पार्ट वीक है, क्या हिस्सा वीक है, ठीक है। चलिए आगे बात करेंगे जी। फिर हमारे पास आता है एक थरो रिविजन। मेरी बात एक याद रखना, अगर आपने लर्न कर लिया चीज़ों को, रिवाइज कर लिया, ठीक है, लर्न कर लिया, रिवाइज कर लिया, लेकिन आप उसको रिटेन नहीं कर पा रहे एग्जाम के समय तक, तो यानी कि चीज़ों में कोई ना कोई कमी है, ठीक है। मेरा ये सिंपल सा फॉर्मूला है LRR, लर्न करो, रिवाइज करो और फिर रिटेन करो। यानी कि आपको याद तो करनी है चीज़ें, और याद के बाद अगर आप रिविजन नहीं करते तो मतलब कोई फ़ायदा ही नहीं है उस चीज़ को पढ़ने का, उस चीज़ के, उस चीज़ को, उस चीज़ के ऊपर काम करने का, अगर आपने रिवीजन नहीं किया, ठीक है। तो वो चीज़ अगर रिवाइज नहीं है कोई भी चीज़, तो वो आपको एग्जाम समय तक या एक लंबे टाइम तक, लंबे अरसे तक वो चीज़ वैसे भी याद नहीं रहती है। ये छोटा सा एक फंडा है। सेकेंडली, हो सकता है आपने चीज़ों को लर्न तो कर लिया, ठीक है, लेकिन यार आपने ना उनकी प्रैक्टिस नहीं की थी। आपने बहुत अच्छे से समझा, आपने क्लासेस भी लगा ली, उस क्लासेस में आपने क्या लिया, आपने लाइव क्लास भी ले लिया, आपने पेड क्लास भी ले लिया, आपने स्पेशल क्लास भी ले लिया, लेकिन प्रैक्टिस जिसको आप बोलते हैं रिविजन, ये रिवाइज आप कर ही नहीं पाए, शॉर्ट ऑफ टाइम था, आपने सोचा छोड़ो यार पढ़ा हुआ एग्जाम में जाएंगे, तो एग्जाम में जाकर वो डब्बा गोल हो गया। यानी कि ये एक 360 डिग्री अप्रोच है, मेरी बात मानना दोस्तों, ठीक है, 360 डिग्री अप्रोच है, और ये 360 डिग्री आप तभी कर सकते हो, पूरा ये सर्कल तभी बन सकता है, 360 डिग्री तभी होगा अगर आप एक थरो रिविजन देते हो। सिर्फ याद करने से चीज़ों का बात नहीं बनेगी, आपको एक निरंतर प्रैक्टिस, कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है। चाहे आप पांच टॉपिक्स पढ़ें, अगर आपने यहाँ पर पांच टॉपिक्स भी पढ़े हैं और प्यारे बच्चों उन पांच टॉपिक्स को लर्न करने के बाद एक कंसिस्टेंट थरो प्रैक्टिस या फिर एक रिवीजन की है तो आप बहुत आगे जाएंगे। ट्रस्ट मी, आपका ये ग्राफ फिर ऐसे ही चलता जाएगा। लेकिन जहां पर भी, जहां पर भी ये ग्राफ ऐसे जा रहा है, आप देख रहे हो एक कंसिस्टेंसी है, वो ऊपर बढ़ रहा है, लेकिन जहां पर आपने रिवीजन नहीं किया तो शायद यहाँ के बाद ये ग्राफ यहाँ गिरते हुए इसको टाइम ना मिले, हाँ उठ जाएगा, बट फिर उसको गिरते हुए भी कुछ टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि आपका मोटिवेशन, आपकी पॉजिटिवनेस, वो सब कुछ डिक्लाइन हो चुकी होगी, क्योंकि मॉक्स में नंबर नहीं आ रहे। मुद्दे से नहीं हटेंगे। टॉपिक क्या है? How to improve your score in the mocks. बहुत सारे बच्चे जो हैं वो जूझते हैं इससे और उनको नहीं समझ आता कि मैम बात मॉक्स की कर रहे हैं तो प्लीज़ थोड़ी हेल्प कीजिए कि इन मॉक्स में हम अपना स्कोर बढ़ाएं तो बढ़ाएं कैसे, तो कैसे ये स्कोर बढ़ेगा और कैसे ये स्कोर घटेगा, ये दोनों चीज़ें आपके सामने मैंने बहुत क्लियर कर दी हैं। ठीक है, अब थोड़े से टिप्स यहाँ दूंगी जो मेरे 2024 को फोकस कर रहे हैं, उस वाले स्पेसिफिक सेगमेंट पे मैं यहाँ पे ज़रा थोड़ा सा फोकस दूंगी। प्लीज़ मेरी बात याद रखिए, 2024 वाले कोई भी एग्जाम टेकर, कोई भी एग्जाम यानी कि कोई भी बैंक, एसएससी, डिफेंस, टीचिंग, कोई भी एग्जाम आप देने जा रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं, तो एक बात का प्लीज़ ज़रा ज़रूर ज़रूर ख्याल रखिए। ये एक हाथ जोड़कर विनती है आपसे कि my dear students, आप सभी को अपना स्ट्रॉन्ग और वीक पता है, आप सभी को पता है आप कितने पानी में हैं। शुरू में ही ना मॉक मत लगाइए प्लीज़। शुरू में जो बच्चे स्टार्ट करते हैं ना टू चेक their skills, हम मॉक लगाते हैं, जी नहीं। पहले आपको अपने एक फाउंडेशन पर काम करना है। ट्रस्ट मी, अगर आपका ये फाउंडेशन, ये नींव आपने अच्छी रख दी ना, तो आगे आने वाले अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, ये चीज़ें बहुत सरल होती जाएंगी। सारे एग्जाम्स, चाहे आईबीपीएस हो, एसबीआई हो, आपका एनआईसी, सॉरी एलआईसी हो, एनएचबी हो, जितने भी मतलब मल्टीपल एग्जाम्स हैं वो निकलते चले जाएंगे। अभी फिलहाल के लिए यहाँ पर आपके पास एसबीआई क्लर्क है, यहाँ पर आपके पास niacl है, लेकिन आने वाले अपकमिंग एग्जाम्स, चाहे वो कोई भी बैंक, एसएससी, टीचिंग, डिफेंस, कोई भी एग्जाम हो, ये उनके लिए एक टिप है। अभी अपने फाउंडेशन पे काम करो। जैसे ही नोटिफिकेशन आ जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से नोट करेंगे जो मैं बोलने जा रही हूँ। जैसे ही नोटिफिकेशन आ जाता है, आपको तब अपना मॉक, अपना स्पीड, टाइम, एक्यूरेसी, फिर अगर आप यहाँ काम करेंगे, ये मत हो कि नोटिफिकेशन आने पर आप एक स्पेसिफिक बैच ज्वाइन कर रहे हो और उस बैच के लिए फिर आप गुड एक दो महीने लगाते हैं और तब तक जब तक आप एक नर्चर होकर बाहर आते हैं वो एग्जाम आपके हाथ से कोसों दूर चला जाता है। मेरी बात को ध्यान रखिएगा। लेकिन अभी फिलहाल अगर आप एक फाउंडेशन पर काम कर रहे हैं, मैं बताती हूँ क्या करना है आपको इसके लिए, ये देखेंगे।
यहाँ पर ये स्क्रीन आप सभी स्टूडेंट्स को यहाँ पर बहुत अच्छे से दिख रही होगी। Unacademy के पेज पर आप सभी स्टूडेंट्स यहाँ पर जाएंगे, सर्च कॉलम में आप बैंक एग्जाम्स को सर्च करेंगे, ये आपको क्लियरली मेरा बैच, क्लियरली मेरा बैच यहाँ पर एक दिख रहा होगा, अमृतपाल सोडी। अमृतपाल सोडी के पेज को आपने फॉलो किया। यहाँ मेरी कुछ है फ्री क्लासेस, ठीक है, और जब आप इन फ्री क्लासेस को देखते हैं, ठीक है, ये फ्री क्लासेस आपने देखी, मैंने यहाँ पे बताया है top 50 idioms with trick, tenses बिल्कुल बेसिक से कल मैंने कराई। ये फ्री की क्लासेस है, सिर्फ और सिर्फ आपको ऐप पर जाकर मुझे फॉलो करना है ताकि आप मेरे फ्री सेशंस देख सकें। फिर मैंने कुछ दिन पहले ग्रामर कॉन्सेप्ट्स लिया, सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट का पार्ट 1 लिया, पार्ट 2 लिया, ग्रामर के कॉन्सेप्ट समझाए क्लासेस वाइज उनको डिवाइड कर कर। इसी प्रकार से आप देखेंगे मेरे बैचेस और कोर्सेज भी अवेलेबल है मेरे ही पेज पर। तो यहाँ पर आपने क्या देखा, एक foundation batch for all the IBPS 2024 examinations. ये बैच 15 से ही शुरू हुआ है, यानी कि अभी हाल फिलहाल में एक दो दिन, पहला दिन तो बिल्कुल ओरिएंटेशन का था और सेकंड डे बस इसका एक सेकंड ही डे निकला है which was जिसके अंदर हमने बिल्कुल बेसिक किया। अब यहाँ पर करा क्या मैंने, मैं आपको ये बताना चाहती हूँ। आप इसका ब्रोशर भी डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं। <clears throat> यहाँ पर जैसे ही आप जाएंगे, <clears throat> ठीक है, मतलब since this is my through via my application, आप देख सकते हैं मेरा नाम and it's a teachers educators profile. तो आप अगर स्टूडेंट प्रोफाइल से करते हैं तो यहीं पर आपके पास ऑप्शन आ जाएगा बैच को ज्वाइन करने का, तो उसको तो बिल्कुल छोड़ना नहीं है, ठीक है। तो आपको मैं थोड़ी सी, अ, यहाँ बताना चाहती हूँ चीज़ें कि जो फाउंडेशन में मैंने ध्यान में रखी हैं। इस बैच में मैंने पूरा ध्यान रखा कि अपने बच्चों को फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, मैंने पूरा ये ध्यान में रखा कि ये एक 5 महीनों के ऊपर बेस्ड एक फाउंडेशन बैच है जो आपको सारे बैंक एग्जाम्स में हेल्प करने वाला है। यानी कि बैंक एग्जाम्स हो या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, आपको ये सभी एग्जाम्स में काम करने वाला एक फाउंडेशन बैच है जिसको मैंने 5 महीनों में बहुत ब्रीफली कह लो, बहुत, अ, प्रिसाइजली, लेकिन कीपिंग इन माइंड एक डिटेल्ड स्ट्रक्चर के साथ, एक डिटेल्ड प्लान के साथ मैंने इसको यहाँ पर आपके पास प्रेजेंट किया है। आप चाहें तो ब्रोशर को डाउनलोड कर सकते हैं टू चेक द प्लान। तो यही सब चीज़ें थी जो मुझे आप लोगों के साथ डिस्कस करनी थी। और इस बैच को ज्वाइन करने के लिए आपको क्या करना है वो बिल्कुल बिल्कुल याद रख लेंगे, समझ लेंगे। इस बैच को ज्वाइन करने के लिए एक सिंपल सा कोड है जी, अमृत जीरो सिक्स। इस कोड का इस्तेमाल कर आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं और मेरे साथ हर दिन जुड़ सकते हैं मेरे पेड बैचेस में। तो पहले तो अभी जाइए और एनरोल कीजिए, बिकॉज अभी बस एक ही दिन है जो निकला है, आप आज भी इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। नंबर 2, आ, ये मेरा एक सेशन है जो bankers way पे हर दिन होता है सुबह दस बजे, ठीक है। तो ये सेशन bankers way पे हर दिन दस बजे होता है, लाइव होता है। इसमें आप ज़रूर जुड़े, ज़रूर मेरे साथ आएँ, क्योंकि हम मैक्सिमम क्वेश्चंस की यहाँ पर प्रैक्टिस जो है वो कर रहे हैं। सेकेंडली, आज इस पर्टिकुलर कह लो यार पर्टिकुलर खास चीज़ का एक लास्ट दिन है, तो सेवनटीन्थ ऑफ, जी हाँ, सेवनटीन्थ ऑफ फरवरी को आज ये बिल्कुल लास्ट है। अगेन आप यूज़ कर सकते हैं कोड अमृत जीरो सिक्स और गेन कर सकते हैं मैक्सिमम डिस्काउंट यहाँ से इस बैच के लिए, जहाँ पर आपको ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिल रहा है नंबर वन, एंड इसके साथ आपको Unacademy on all the Unacademy bank examinations चौबीस महीने प्लस चार मंथ, तो यहाँ पर है आपका twenty four months plus four months, ठीक है। तो जहां पर भी कोई डाउट, दिक्कत, क्वेश्चन, क्वेरी हो, जरूर जरूर मेरे साथ जुड़े। इसी के साथ कुछ चीजें और डिस्कस करना चाहूंगी आपको। In fact I would like to show something to you guys here. तो यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप मुझे bankers way पे सुबह दस बजे फॉलो कर सकते हैं, बैंक अफेयर्स पे बारह बजे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है जी। अपार्ट फ्रॉम दिस, ये रहा इस पेज को अगर आप स्पेसिफिकली डाउनलोड करते हैं, ये रहा मेरा पेज बैंक एग्जामिनेशंस पे, आप मेरे free batches and paid batches दोनों का हिस्सा बन सकते हैं सिर्फ और सिर्फ इस डिस्काउंट कोड के साथ। तो थैंक यू, धन्यवाद, and wishing all my students very very all the best, है ना। मतलब यार सभी को बहुत बहुत ऑल द बेस्ट, बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बेस्ट विशेस। सेशंस हमारे चल रहे हैं, एस बी आई क्लर्क पे मेरी क्लासेस ऑलरेडी चल रही हैं, मैंने ऑलरेडी कुछ मॉक्स करवा दिए हैं। इनफैक्ट मैं कोशिश यही करती हूँ कि हर दिन एटलीस्ट एक मॉक तो आप लोग के लिए मैं अपलोड कर दूँ, चाहे वीडियो सेक्शन में हो चाहे लाइव हो, पढ़ाई का कंटेंट और क्वालिटी हर दिन आपके पास डिलीवर हो रहा है। ऑल राइट, तो यहाँ पर सेशन को अब अंत करते हैं। Let's just end the session over here and I am sure आपको वो पांच तरीके कोई भी एग्जाम में मॉक में स्कोर इंप्रूव करने के पता लग गए हों। Thank you so much and मुझे सब लोग आप टेलीग्राम पर ज्वाइन भी कर सकते हैं, only at English <coughs> so sorry English by Amrit Kaur. Thank you and wishing you all the very best. Do drop in your lovable comment in the comment box. Thank you guys.